अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। संत कबीर दास जी ने कहा है कि मैं मैं बड़ी बलाई है, सके निकल तो निकले भाग, कहे कबीर कब लग रहे रुई लपटी आग। अर्थात जिस प्रकार रुई अधिक समय तक अग्नि का ताप सहन नहीं कर पाती, कुछ समय के पश्चात स्वतः जल जाती है, ऐसे ही देह अहंकार भी मनुष्य का पतन व विनाश करा देता है। परंतु देखा जाता है कि देह अहंकार के बहुत से सूक्ष्म रूप हैं। सभी विकारों के मूल देह अभिमान को समाप्त करने की यथार्थ विधि क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय Raju Bhaiji साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 26 मार्च 1993 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है अव्यक्त वर्ष में लक्ष्य और लक्षण को समान बनाओ। परमात्मा कहते हैं कि सभी के दिल में एक ही संकल्प है, उमंग है कि हम सभी बाप समान साकारी सो आकारी और आकारी सो निराकारी बाप समान बने। परमात्मा सभी के इस लक्ष्य और लक्षण को देख रहे हैं। सब इस लक्ष्य को थोड़ा स्पष्ट करें।
हम सब संगम युगी ब्राह्मणों का एक लक्ष्य है हम ब्रह्मा बाबा के समान जैसे वो साकारी से आकारी बने और फिर आकारी से निराकारी स्थिति को प्राप्त किया, ऐसे ही हम ब्राह्मण बच्चे भी अभ्यास करते हैं कि हम साकार सो अव्यक्त आकारी फरिश्ता हैं और फिर फरिश्ता से निराकारी स्थिति को हम प्राप्त करते हैं।
जी।
तो एक है आकारी पिता प्रजापिता ब्रह्मा बाबा जो अव्यक्त फरिश्ता बने, और एक है निराकारी परमात्मा शिव, जो निराकार स्वरूप में स्थित हैं।
जी।
हम सभी इस समय पुरुषार्थ जो कर रहे हैं उसमें अपने साकार देह को भूल करके अपने को आत्मा निश्चय करते, आत्म अभिमानी स्थिति जितनी हमारी बनती जाती है उतना हम आकारी फरिश्ता स्थिति का अनुभव करते हैं और फिर उसी स्वरूप को छोड़कर निराकारी स्थिति को प्राप्त करते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो इसलिए साकारी सो आकारी सो निराकारी स्थिति, इस लक्ष्य को प्राप्त करने का हम सबको संगम पर विशेष पुरुषार्थ करना है।
परमात्मा कहते हैं कि लक्ष्य और लक्षण में अंतर होने की विशेष एक ही बात देखी, चाहे आकारी फरिश्ता चाहे निराकारी निरंतर नेचुरल नेचर हो जाए, इसका मूल आधार है निरहंकारी बनना। अहंकार अनेक प्रकार का है। सबसे विशेष कहने में भल एक शब्द देह अभिमान है, लेकिन देह अभिमान का विस्तार बहुत है। बस अब लक्ष्य और लक्षण के इस अंतर के कारण को स्पष्ट करें।
क्योंकि परमात्मा जो हम सबको अपने समान आकारी व निराकारी बनाना चाहते हैं, उसमें सबसे बड़ा विघ्न जो आता है वो अहंकार का आता है, जो देह अहंकार कहलाता है। हम सब जितना इस देह अहंकार का या देह अभिमान का त्याग करते हैं, अपनी आत्म अभिमानी स्थिति में स्थित रहते हैं, उतना ही हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा कह रहे हैं कि जो देह अभिमान है इसके बड़े सूक्ष्म रूप हैं। जितना हम उस देह अभिमान के रूपों को पहचानते जाते हैं उतना हम आत्म अभिमानी स्थिति में नेचुरल रहते हैं। और जो आत्मा नेचुरल देही अभिमानी स्थिति में रहती है वो निराकारी स्थिति का अभ्यास करते करते उसका अनुभव कर सकती है।
हम्म।
इसलिए इस समय हमें अभ्यास करना है, इस देह अभिमान से न्यारी एक मैं आत्मा निराकार हूँ, ज्योति स्वरूप हूँ। अपने स्वरूप में जितना हम स्थित रहेंगे उतना हम निराकारी स्थिति का अनुभव कर सकेंगे।
परमात्मा कहते हैं कि एक है मोटे रूप में देह अभिमान जो कई बच्चों में नहीं भी है, चाहे स्वयं की देह चाहे औरों की देह। अगर औरों की देह का भी आकर्षण है वो भी देह अभिमान है। कई बच्चे इस मोटे रूप में पास हैं। मोटे रूप से देह के आकार में लगाव व अभिमान नहीं है, परंतु इसके साथ साथ देह के संबंध से अपने संस्कार विशेष हैं, बुद्धि विशेष है, गुण विशेष हैं, कोई कलाएं विशेष हैं, कोई शक्ति विशेष है, उसका अभिमान अर्थात अहंकार, नशा, रोब, ये सूक्ष्म देह अभिमान है।
ये बहुत सूक्ष्म चेकिंग है। जितना हम अपने आप को चेक करते हैं, कई बार जब हम आत्माभिमानी स्थिति में रहते हैं तो आत्माभिमानी स्थिति से अपने आकार में या कोई देह को हम देखते हैं तो उसमें हमारी आकर्षण नहीं होती, उसको हम सहज जीत लेते हैं, हम समझते हैं हम देही अभिमानी बन गए।
जी।
परमात्मा कहते हैं इसके बहुत सूक्ष्म रूप हैं। भले हम किसी आकार में किसी देह में आकर्षित नहीं होते, लेकिन जो सूक्ष्म में अपने संस्कार बने हुए हैं, अपनी बुद्धि विशेष है, कोई अपनी कलाएं हैं जो हम बहुत अच्छी अच्छी सेवाएं कर सकते हैं, प्लानिंग करते हैं, तो कहीं ना कहीं अपनी विशेषता में सूक्ष्म अहंकार रहता है और वो अहंकार चलने फिरने में दिखाई देता है, जिसको परमात्मा कह रहे हैं चलता है तो ऐसे लगता है रोब से चलता है, बात करता है तो बड़े नशे से करता है, तो उस नशे को, उस रोब को भी अभिमान कहते हैं।
जी। हम्म।
परमात्मा हम सबको कहते हैं जो आत्माभिमानी स्थिति है, जो देही अभिमानी स्थिति है, उसके अंदर केवल देह की आकर्षण की बात नहीं है, लेकिन अपनी किसी विशेषता में भी अगर हमारा आकर्षण है, वो भी हम अपने आप को बड़ा समझदार, बुद्धिमान, बहुत प्लानिंग बुद्धि, बहुत सर्विसेबल, बहुत अच्छे योगी भी समझते हैं, तो सूक्ष्म अहंकार अंदर अंदर वो अभिमान का रूप ले लेता है और वो अभिमान हमारे चलने में, फिरने में, दृष्टि में दिखाई देता है।
हम्म।
लोगों को भी अनुभव होता है बड़े रोब से चल रहा है, बात कैसे करता है।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कहते हैं ये बहुत सूक्ष्म अभिमान है, इस अभिमान को समाप्त करो तब वो निराकारी स्थिति आपकी बन सकेगी।
हम्म। हम्म, कई बार पता नहीं चलता जब हमारी बात को कोई कट करता है और हमें दुख की महसूसता आती है, वास्तविकता में वो भी देह अहंकार है।
वास्तव में अगर किसी भी तरह से किसी ने मेरी बात को मान लो स्वीकार नहीं किया, रिस्पेक्ट नहीं दिया या सुनी अनसुनी कर दिया, तो हमें फीलिंग आएगी।
जी। हम्म।
परमात्मा इसके दो शब्द देते हैं, जहाँ अभिमान होगा वहाँ पर अपमान की फीलिंग बहुत जल्दी आएगी।
हम्म।
इसने मेरी बात को कट कर दिया, इसने मेरी बात को सुना नहीं, अपमान महसूस करेगा और फिर उसका मूड खराब होगा, उसकी स्थिति बिगड़ जाएगी।
जी।
कई निशानियां हैं जिसमें अभिमान होता है, उसके चलन से वो दिखाई देती है।
जी, परमात्मा कहते हैं कि अगर इन सूक्ष्म अभिमान में से कोई भी अभिमान है तो न आकारी फरिश्ता नेचुरल निरंतर बन सकते, न निराकारी बन सकते, क्योंकि आकारी फरिश्ते में भी देहभान नहीं है, डबल लाइट है, देह अहंकार निराकारी बनने नहीं देगा।
बहुत सूक्ष्म चेकिंग है।
जी।
जैसे ब्रह्मा बाबा अभी अव्यक्त रूप में आते हैं तो उस अव्यक्त रूप में हमने देखा जरा भी कहीं अहंकार दिखाई नहीं देता। उनकी वाणी में, उनकी दृष्टि में, उनके हाव भाव में कभी भी ये नहीं दिखाई देता है कि बाबा कहीं बहुत बड़ी हस्ती है। बहुत साधारण बच्चों के बीच में ऐसे आते हैं, बच्चों से मिलते हैं, बच्चों जैसी एक्टिविटी करते हैं। तो परमात्मा कह रहे हैं वो जो आकारी स्थिति है, फरिश्ता स्थिति है, उसमें भी जरा भी अभिमान नहीं है। और निराकारी स्थिति में तो बिल्कुल अहंकार का अंश भी नहीं होना चाहिए, तब वो निराकारी स्थिति बन सकती है।
जी।
तो ये जो दोनों लक्ष्य हमने रखे हैं कि हम ब्राह्मण सो फरिश्ता बने या फरिश्ता सो निराकारी स्टेज को प्राप्त करें, उसके लिए हमें सूक्ष्म अभिमान को ख़त्म करना हो।
बिल्कुल। परमात्मा के कहते हैं कि चेक करो कि किसी भी प्रकार का अभिमान व अहंकार नेचुरल स्वरूप से पुरुषार्थी स्वरूप तो नहीं बना देता है। कोई भी सूक्ष्म अभिमान अंश रूप में भी रहा हुआ तो नहीं है, जो समय प्रमाण और कहाँ सेवा प्रमाण भी इमर्ज हो जाता है, क्योंकि अंश मात्र ही समय पर धोखा देने वाला है।
थोड़ा भी अगर होगा ना तो अंश का वंश बन जाएगा।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं बहुत महीन रूप से चेक करो कि अगर जरा भी कहीं अपनी बुद्धि का, संस्कारों का, अपनी कोई भी प्रकार की कला का अभिमान है तो कहीं ना कहीं धोखा दे देगा। जो हमारे नेचुरल नेचर बन जाए निराकारी स्थिति की, फरिश्ता स्थिति की, वो नहीं बन पाएगी।
हम्म।
इसलिए सूक्ष्म में भी चेक करें, कहीं पर भी किसी भी प्रकार का पद का, पोजीशन का, पढ़ाई का, बुद्धि का अहंकार अंदर अंदर तो नहीं है। मैं तो बहुत पढ़ा लिखा हूँ, मैं तो बहुत बुद्धिमान हूँ, मेरी बहुत अच्छी प्लानिंग है, मेरे जो विचार हैं बड़े अच्छे हैं, सफल होते हैं।
हम्म।
कई लोगों को ये होता है कि मैं जो संकल्प करता हूँ मेरा सिद्ध होता है।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है ये भी तो एक सूक्ष्म अहंकार आ जाता है, इसलिए इसमें भी निरहंकारी बनो, तब वो नेचुरल फरिश्ता स्थिति बन सकेगी।
बिल्कुल। जी, जैसे परमात्मा कहते हैं कि चलते चलते कोई विशेष स्थूल रूप में उस दिन उस समय कोई भूल भी नहीं करते हो, लेकिन कभी-कभी ये अनुभव करते हो ना कि आज व अभी न मालूम क्या है, जो जैसी खुशी होनी चाहिए वैसी नहीं है। न मालूम आज अकेलापन व निराशा व व्यर्थ संकल्पों का अचानक तूफान क्यों आ रहा है। अमृतवेला भी किया, क्लास भी किया, सेवा भी, जॉब भी किया, परंतु ये क्यों हो रहा है? कारण क्या होता है? मोटे रूप को तो चेक कर लेते हो और उसमें समझते हो कि कोई गलती नहीं हुई, लेकिन सूक्ष्म अभिमान के स्वरूप का अंश सूक्ष्म में प्रकट होता है।
यही कई अवज्ञाएँ होती हैं। परमात्मा इसको कहते हैं, अगर कोई छोटी मोटी अंदर से भी भूल होती है अभिमान वाली, तो आपकी खुशी गायब हो जाएगी, आपको अकेलापन महसूस होगा, योग नहीं लगेगा, ऐसा लगेगा कि जैसे मैं बिल्कुल खाली खाली हूँ।
जी।
कारण है, कई प्रकार के कारण। परमात्मा यहाँ आज अंडरलाइन कर रहे हैं कि सूक्ष्म अभिमान है अंदर अंदर, बुद्धि का अभिमान है, उसको कोई ने स्वीकार नहीं किया, कोई ने उसको रिस्पेक्ट नहीं दिया, कोई ने मेरी सुनी नहीं, मैंने कोई बात कही और वो मानी नहीं गई। तो परमात्मा कहता है कारण क्या है, उसको सूक्ष्म चेक करो।
कहीं पर भी आपकी बात को किसी ने कट किया, किसी ने ठेस पहुंचा दी, कोई ने स्वीकार नहीं की, तो अंदर से वो खुशी गायब हो जाती है।
इसलिए परमात्मा कहते हैं कि कोई भी काम में दिल नहीं लगेगी, वैराग्य, उदास उदास फील होगा। या तो सोचेंगे कोई एकांत के स्थान पर चले जाएं, या सोचेंगे सो जाएं, रेस्ट में चले जाएं, या परिवार से किनारा कर लें थोड़े टाइम के लिए। इन सब स्थितियों का कारण अंश की कमाल होती है। कमाल नहीं कहो, धमाल ही कहो। तो संपूर्ण निरहंकारी बनना अर्थात आकारी निराकारी सहज बनना। जैसे कभी-कभी दिल नहीं होती कि क्या सदा एक ही दिनचर्या में चलना है, चेंज तो चाहिए ना, न चाहते भी ये स्थिति आ जाती है।
कई बार ऐसे होता है, कोई कोई को जरा भी कुछ बात हो गई आपस में, अच्छी नहीं लगी, मान लो कोई बात हमारे पसंद में नहीं आई, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, कोई कोई एक्टिविटी हो रही है, कोई सेवा कर रहा है, कोई आगे बढ़ रहा है, अंदर अंदर मेरे को आता है कि इसको ही पूछा जाता है, इससे ही बात की जाती है, इसको ही आगे रखते हैं, तो अंदर है अभिमान, बहुत सूक्ष्म अंश है जो परमात्मा कहता है अंश की कमाल है, कमाल नहीं है वो धमाल है। तो इसलिए हमको बहुत सूक्ष्म चेक करना चाहिए। अगर मुझे कभी निराशा, उदासी या लगता मैं अकेले में चला जाऊं, एकांत में चला जाऊं, चलो सो जाऊं, कोई सुनता तो है नहीं, अंदर अंदर वो अंश है अभिमान का, और उस अभिमान के अंश के कारण वो जो उमंग उत्साह रहना चाहिए, जो खुशी रहनी चाहिए, उसकी बजाय वो उदासी, निराशा, उसका अनुभव होने लगता है।
हम्म।
फिर वो निराकारी और फरिश्ता स्थिति तो दूर की बात है।
हम्म।
हमारी ये ब्राह्मण जीवन भी फीकी फीकी लगती है, उदास, दिल शिकस्त, कहीं चले जाएं, कहीं एकांत में चले जाएं, परिवर्तन चाहिए, हम एक जैसी दिनचर्या में चल रहे हैं, कोई तो नवीनता नहीं दिखाई देती। अंदर अंदर वो जो संकल्प चलते हैं है अभिमान सूक्ष्म, उसका अंश, लेकिन अंदर अंदर आत्मा को बहुत उदास कर देता है, निराश कर देता है। इसलिए परमात्मा कह रहे हैं इसको बहुत महीन से चेक करो और उसको ख़त्म करके नेचुरल नेचर बना लो कि मैं आत्मा निराकार हूँ, मुझे फरिश्ता बनना है।
बिल्कुल। जी, इसलिए परमात्मा कहते हैं कि जब निरहंकारी बन जाएंगे तो आकारी और निराकारी स्थिति से नीचे आने की दिल नहीं होगी, उसी में ही लवलीन अनुभव करेंगे, क्योंकि आपकी ओरिजिनल अनादि स्टेज तो निराकारी है ना। निराकार आत्मा ने इस शरीर में प्रवेश किया है, शरीर ने आत्मा में प्रवेश नहीं किया, आत्मा ने शरीर में प्रवेश किया।
वास्तव में आत्मा तो सदा ही निराकार है, अनादि स्वरूप में भी निराकार है, और जब इस सृष्टि मंच पर पार्ट बजा रही है तो भी उसका जो अपना ओरिजिनल स्वरूप है वो निराकार है।
जी। बिल्कुल।
वो आत्मा ही शरीर धारण करती है, शरीर छोड़ती है, फिर लेती है।
तो आत्म अभिमानी स्थिति एक नेचुरल बने, वो अनादि उसका स्वरूप है। तो परमात्मा चाहते हैं कि मेरे बच्चों का एक नेचुरल स्वरूप यही हो जाए कि एक आत्मा हूँ, मैं आत्मा खेल खेल रही हूँ, मैं आत्मा पार्ट बजा रही हूँ, इसका अच्छा अभ्यास करो तो ये अभिमान अपने आप खत्म हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, परमात्मा कहते हैं कि अहंकार आने का दरवाजा एक शब्द है, वो कौन सा? मैं। तो यह अभ्यास करो, जब भी मैं शब्द आता है तो ओरिजिनल स्वरूप सामने लाओ, मैं कौन? मैं आत्मा या फलाना फलानी? औरों को ज्ञान देते हो ना, मैं शब्द ही उड़ाने वाला है, मैं शब्द ही नीचे ले आने वाला है। मैं कहने से ओरिजिनल निराकार स्वरूप याद आ जाए, ये नेचुरल हो जाए। तो सब इस दरवाजे को थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि परमात्मा बहुत सूक्ष्म में हम सबको पढ़ा रहे हैं कि अभिमान का जो दरवाज़ा है वो मैं है। और कई बार हम चलते चलते कोई भी कर्म में, कोई भी सेवाओं में मैं शब्द का बहुत बार प्रयोग करते हैं।
जी।
तो जब मुख से निकलता है मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये समझता हूँ, मेरी ये समझ है, तो उस समय चेक करना चाहिए कि मैं शब्द कहीं देह अभिमान से नहीं तो बोल रहे हैं, अपने को बहुत समझदार समझ करके तो नहीं कह रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अगर मैं कह रहा हूँ तो मैं कौन? अपने आत्मिक स्वरूप में हम स्थित हो जाएं कि मैं तो एक आत्मा हूँ और मैं महान आत्मा हूँ, पुण्य आत्मा हूँ, देव आत्मा हूँ, मैं सृष्टि नाटक की हीरो एक्टर आत्मा हूँ। जब वो स्मृति रहती है कि मैं ऐसी श्रेष्ठ आत्मा हूँ, तो ये जो मैं शब्द है उस दरवाज़ा बंद कर देता है अहंकार का।
हम्म।
अगर यही उल्टे रूप में मैं आता है, मैं समझदार हूँ, मैं तो पढ़ा लिखा हूँ, ये तो बहुत अच्छी बुद्धि है, वो मैं अहंकार का रूप है। उस सूक्ष्म अहंकार के रूप को मैं को, ये पहेली है और इस पहेली को हम हल करें कि जब हम मैं शब्द कहते हैं तो मैं में अपने स्वरूप की स्मृति आती है, आत्मा की स्मृति आती है, या मेरी बुद्धि, मेरी विशेषताएं, मेरी प्लानिंग, उसकी स्मृति आती है, तब उस दरवाजे को हम बंद कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल। परमात्मा के कहते हैं कि यह देह अभिमान का मैं समाप्त हो जाए, क्योंकि मैं शब्द ही देह अहंकार में लाता है, और अगर मैं निराकारी आत्मा स्वरूप हूँ यह स्मृति में लाएंगे तो यह मैं शब्द ही देह भान से परे ले जाएगा।
इसी के अभ्यास की ज़रूरत है।
जी।
इसलिए जब भी भी हम बात करते हैं, कोई भी सेवाओं में आते हैं, मैं शब्द निकलता है। हमारी दादी जी कभी भी मैं शब्द का प्रयोग नहीं करती थी। कोई बोलचाल की भाषा में, वैसे वो शुद्ध हिंदी नहीं है, लेकिन बोलचाल की भाषा में कहती है हम।
हम्म, हम्म।
मैं की जगह पर उन्होंने हम शब्द का प्रयोग किया। हम सब जैसे ऐसे कह रहे हैं, हमारे विचार ऐसे हैं, मेरे विचार हैं नहीं, हमारे विचार ऐसे हैं। भाषा हिंदी के अंदर तो मैं और मेरा ही आता है, लेकिन जब बोलचाल में आते थे तो जैसे मैंपन न दिखाई दे, हम कह रहे हैं, आप हम सब मिल कर के कह रहे हैं, उसमें मैंपन नहीं आता। तो उस मैं को हमें गलाना है, मैं को समाप्त करके हम सब एक हैं, एक परिवार के हैं, हम परिवार हैं, उस स्मृति में रहने की परमात्मा प्रेरणा देते हैं।
आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि निराकारी बन, आकारी फरिश्ता बन, कार्य किया और फिर निराकारी। कर्म संबंध के स्वरूप से संबंध में आओ, संबंध को बंधन में नहीं लाओ। देह अभिमान में आना अर्थात कर्म बंधन में आना, देह संबंध में आना अर्थात कर्म संबंध में आना, दोनों में अंतर है। देह का आधार लेना और देह के वश होना, दोनों में अंतर है। फरिश्ता व निराकारी आत्मा देह का आधार लेकर देह के बंधन में नहीं आएगी, संबंध रखेगी लेकिन बंधन में नहीं आएगी।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि देह से कर्म तो करना ही है, क्योंकि हम कर्म क्षेत्र पर हैं और बिना देह के कोई कर्म नहीं होता।
जी। बिल्कुल।
लेकिन देह के संबंध में आकर के कर्म करें। मैं आत्मा इस शरीर में प्रवेश होकर के कर्म कर रही हूँ, तो चाहे अपने आकारी फरिश्ता स्वरूप से, चाहे अपने शरीर में आकर के मैं आत्मा मालिक इन कर्मेंद्रियों से कर्म कर रही हूँ, तो कर्म बंधन नहीं बनेगा।
हम्म।
कर्म संबंध है, देह के साथ हमारा संबंध है, लेकिन वो संबंध हमें वश में न कर ले, बंधन न बना दे। इसलिए परमात्मा कहते हैं अभ्यास करो कि मैं आत्मा करावनहार इन कर्म इंद्रियों से कर्म करा रही हूँ।
जी।
मैं अलग हूँ, ये कर्म इंद्रियाँ अलग हैं।
हम्म।
देह का भान आया, देह का आधार लिया, कर्म किया और फिर कर्म से न्यारे हो गए। तो कर्म संबंध में तो आना है, लेकिन वो कर्म संबंध कहीं बंधन का रूप न बन जाए।
हम्म।
बंधन बनेगा तो उसमें दुख है, परेशानी है। हम सबको भी कर्म करना है, शरीर में आना है, लेकिन शरीर हमें अपनी आकर्षण में बांध न ले, बंधन न बन जाए, उसका ध्यान देना है।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही स्पष्टता से समझा कि कैसे हम देह अहंकार को समाप्त कर अपनी निराकारी और आकारी स्थिति में स्थित रहें। स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि आकारी और निराकारी स्वरूप को नेचुरल नेचर बनाने का आधार है निरहंकारी स्थिति। परमात्मा ने कहा कि अहंकार के सूक्ष्म अंश को भी हमें समाप्त करना है, क्योंकि ये अंश ही हमें समय पर धोखा दे देते हैं। परमात्मा ने कहा कि अहंकार के आने का दरवाज़ा है मैंपन, अतः हमें देह अभिमान के मैंपन को समाप्त करना है और मैं निराकारी आत्मा हूँ इस स्मृति में रहना है।
दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में हम इन्हीं महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, देह-अभिमान शब्द का सूक्ष्म अर्थ, चाहे स्वयं की देह हो या औरों की, देह का आकर्षण होना भी देह-अभिमान है। देह के आकार में लगाव व अभिमान के साथ साथ देह के संबंधों से अपने संस्कार, बुद्धि, गुण, शक्ति और कलाओं का नशा भी अभिमान है। अभिमान के अंश की धमाल, अमृतवेला क्लास सेवा करते हुए भी काम में दिल नहीं लगना, अकेलापन, निराशा, व्यर्थ संकल्पों का तूफान आना या एकांत स्थान पर जाने व परिवार से किनारा करने की सोच उत्पन्न होना। अब स्वयं को चेक करो। देह-अभिमान अर्थात कर्म-बन्धन और देह संबंध अर्थात कर्म संबंध।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।